हेलो, कई बार हम एक्सेल में काम करते हैं तो हमें एरर्स दिखाई देती हैं। तो एरर्स कैसे आती हैं, इनको हटाया कैसे जाता है, इसके बारे में मैंने पिछली वीडियो में डिटेल से बताया। तो एरर्स के बारे में जानने के लिए आप मेरी पिछली वीडियो को देखें। इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि IFERROR function की सहायता से कैसे एरर को हाइड किया जाता है, इसके बारे में यहाँ पर हम जानेंगे। ये हमारे पास डेटा है, यहाँ पे इस डेटा में हम ये 45, ये हमारे पास दिया गया नंबर, और 45 को हम यहाँ पे 5 से डिवाइड करेंगे। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद हम 45 को यहाँ पे इस सेल पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा बी थ्री। इसके बाद इसको डिवाइड करेंगे, सी थ्री इससे डिवाइड करना है, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने के बाद ये जो है यहाँ पे आंसर आ जाएगा। अब हम इसको नीचे ड्रैग करेंगे, ये देखो यहाँ पे इसको नीचे ड्रैग किया। ड्रैग करने के बाद हमारे पास ये एरर यहाँ पे आ जाएगी। जैसे ये देखो हैश डिवाइडेड बाय ज़ीरो, ये एरर यहाँ पे आ गई। इसके बाद ये भी एरर है। तो ये एरर क्यों आई, तो इसको यहाँ पे जानते हैं। ये हमारे पास 84 है, 84 को यहाँ पे डिवाइड किया हुआ है ब्लैंक से। तो जब हम 84 को ब्लैंक से डिवाइड करते हैं तो ये एरर हमारे पास आ जाती है। अब इसके आगे है 56, इसको डिवाइड किया हुआ है 0 से। तो जब हम 0 से डिवाइड करते हैं तो ये एरर हमारे पास आ जाती है, डिवाइडेड बाय ज़ीरो, ये एरर हमारे पास आ जाती है। इसके बाद आगे जो है ये सही है यहाँ पे, तो सही रिजल्ट यहाँ पे आया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे वैल्यू एरर ये आई हुई है। तो वैल्यू एरर तब आती है जब ये जो प्रॉपर वैल्यू हमने नहीं लिखी हुई है, यहाँ पे ये देखो एन ए लिखा हुआ है, इसको डिवाइड किया हुआ है 15 से, तो ये प्रॉपर वैल्यू नहीं है, तो यहाँ पे वैल्यू एरर ये आ गई। इसके बाद आगे 66 है, इसको डिवाइड किया हुआ यहाँ पे ब्लैंक है, तो इसीलिए यहाँ पे डिवाइड एरर ये आ गई है। इसके बाद आगे वैल्यू सही है, ये देखो, तो यहाँ पे एरर नहीं आई हुई है। इसके बाद ये जो है दो वैल्यू, ये ब्लैंक वैल्यू है, जब ब्लैंक वैल्यू इसको डिवाइड किया हुआ है तो ये देखो यहाँ पे ये एरर आई हुई है। तो ये एरर हमारे पास आई हुई है। तो जब हम इनको देखते हैं तो ये एरर देखने में अच्छी नहीं लगती है। अब हम ये चाहते हैं कि ये एरर हमें दिखाई ना दें, इस एरर की जगह हमें यहाँ पे ब्लैंक शो हो, तो इसको करने के लिए हम यहाँ पर इफ़ एरर फार्मूला यूज़ करेंगे। हर एक में जहाँ पे एरर आ रही है वहाँ पे ब्लैंक शो करना चाहते हैं, तो यहाँ पे हम इफ़ एरर लिखेंगे। यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे इफ़ एरर, ये देखो इफ़, यहाँ पे ये इफ़ एरर यहाँ पे आ गया। आने के बाद यहाँ पे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इफ़ एरर ये आ जाएगा। आगे है यहाँ पे दिया गया वैल्यू, तो वैल्यू कौन सी है यहाँ पे, ये देखो 84, यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद डिवाइड किससे किया हुआ है, ये इससे किया हुआ है, तो बीच पे यहाँ पे हम डिवाइड ऑपरेटर यूज़ करेंगे। ये देखो, इसके बाद किससे डिवाइड करना है, इस वैल्यू पे, ये ब्लैंक वैल्यू है, इससे हमने इसको डिवाइड करना है। ये वैल्यू हमने यहाँ पे लिखी। लिखने के बाद ये कोमा लगाया। कोमा लगाने के बाद आगे यहाँ पे दिया गया है कि वैल्यू इफ़ एरर, जहाँ पे एरर आ रही है वहाँ पे हम क्या शो करवाना चाहते हैं ये यहाँ पे लिखेंगे। तो इसको यहाँ पे क्या लिखना है हमने, यहाँ पे ब्लैंक ही छोड़ना है, तो यहाँ पे ब्लैंक छोड़ना है, तो ये एक टेक्स्ट है, तो टेक्स्ट को हमेशा डबल कोट में लिखा जाता है। तो यहाँ पे डबल कोट को स्टार्ट किया और डबल कोट को यहाँ पे फिर बंद कर दिया, क्योंकि हमें ब्लैंक चाहिए। इसके बाद हम ये ब्रैकेट बंद करेंगे और इसके बाद फिर एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो, ये भी यहाँ पे ब्लैंक आ गया। अब ये सारा नीचे तक हमने चेक करना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद इसको नीचे ड्रैग करेंगे। ये देखो ड्रैग किया। ड्रैग करने के बाद तो ये देखो जहाँ पे हमें एरर शो कर रहा था वहाँ पे ये सारे सेल जो है यहाँ पे ब्लैंक शो हो गए। तो ये देखो यहाँ से एरर ये भी हट गई, यहाँ भी एरर थी ये भी हट गई, यहाँ से भी हट गई, यहाँ से भी हट गई। तो जहाँ जहाँ पे एरर शो हो रही थी वो यहाँ से हाइड हो गई। इसके बाद अगर हम ये ब्लैंक नहीं शो करवाना चाहते हैं, यहाँ पे हाइफन ये शो करवाना चाहते हैं, तो इसको करने के लिए फिर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे डबल क्लिक किया तो यहाँ पे हम डबल कोट में यहाँ पे हाइफन लगाएंगे। ये देखो हाइफन लगाया। हाइफन लगाने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो हमारे पास जहाँ पे एरर शो हो रही थी वहाँ पे हमें हाइफन शो होगा। एंटर प्रेस किया इसके बाद, तो एंटर प्रेस करने के बाद फिर यहाँ पे क्लिक किया, इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग किया। ड्रैग करने के बाद ये देखो जहाँ पे एरर मैसेज शो हो रहा था वहाँ पे हाइफन ये यहाँ पे आ गया। ये देखो हाइफन लगा हुआ है, तो ये हाइफन ये लग के यहाँ पे आ गया। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं हाइफन की जगह यहाँ पे हमें टेक्स्ट मैसेज शो हो, तो हम यहाँ पे टेक्स्ट मैसेज भी यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद ये फार्मूला यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे ये डबल कोट में हाइफन यहाँ पे लिखा हुआ है, तो इसको यहाँ से डिलीट करेंगे। डिलीट किया। डिलीट करने के बाद अब हम यहाँ पे क्या टेक्स्ट मैसेज शो करवाना चाहते हैं वो यहाँ पे लिखेंगे। तो कुछ भी यहाँ पे हम लिख सकते हैं, जैसे सपोज करो हमने यहाँ पे लिखा इनवैलिड, ये हमने यहाँ पे डबल कोट के अंदर यहाँ पे इनवैलिड ये टेक्स्ट मैसेज यहाँ पे लिख दिया। लिखने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे, ये देखो एंटर प्रेस किया तो ये देखो इनवैलिड यहाँ पे आ गया। तो जहाँ पे यहाँ पे ये हाइफन शो हो रहा है, अब जो है हमें यहाँ पे इनवैलिड मैसेज शो होगा, तो इसको यहाँ पे हम ड्रैग करेंगे। ये देखो नीचे ड्रैग किया, ड्रैग करने के बाद इसको छोड़ा यहाँ पे और यहाँ पे क्लिक किया, तो ये देखो जहाँ पे हाइफन आ रहा था वहाँ पे अब इनवैलिड टेक्स्ट मैसेज यहाँ पे आ गया। तो इस तरह से IFERROR function की सहायता से हम एरर मैसेज को सेल से हटा सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये जाना कि इफ़ एरर की सहायता से कैसे एरर मैसेज को हटाया जाता है, इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।